Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं जोमेटो के बारे में। करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं और हमारे मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं। साथ में अगर आपको इंडेक्स व्यू जानना है, आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। एक ये वाला चैनल है, एक सेकंड Anmol Investors भी है, तो दोनों में से किसी एक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर आपको डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, साथ में आपको शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म स्टॉक्स भी मिल जाएंगे, तो डेफिनेटली जाकर चेकआउट करिएगा। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करें, मैंने सेकंड अकाउंट से, मतलब सेकंड अपना जो ट्रेडिंग व्यू का अकाउंट था उससे एक वीडियो पोस्ट किया था इससे पहले, आ, जो कि हमारे मेंबर ने ही उस टाइम में I think request किया था, जब मैंने चालीस पचास स्टॉक एक साथ रिव्यू किए थे। मैंने तब भी आपको सेम चीज़ कहा था कि स्टॉक नेगेटिव है और बहुत मोमेंटम प्लान मत करिएगा, इसमें बहुत जल्द आपको सेलिंग देखने के लिए मिल जाएगा। तो अभी चेंज तो नहीं हुआ है सेलिंग के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं चार्ट पैटर्न सेम बना रहा है जो मैंने आपको पहले कहा था। तो अगर आप अभी देखोगे तो एक ब्रेकडाउन यहाँ पर आया है, ठीक है, ये क्लियरली आपको दिख रहा है। सपोर्ट लेवल्स की बात कर लें तो एक सपोर्ट आप यहाँ पर मार्क कर सकते हो जो आने वाले टाइम में ब्रेकडाउन कर सकता है। और फिलहाल अगर आप इसका ओवरऑल प्रोजेक्शन देखना चाहो या मोमेंटम की हम बात कर लें तो एक सपोर्ट तो यहाँ पर आ जाएगा, इसको हम पहले मार्क कर लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा ये। तो यहाँ से अगर आप इसका मोमेंटम देखोगे तो आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा। पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कंटिन्यू साइडवेज रहा काफ़ी टाइम तक, then यहाँ से एक ब्रेकआउट करके निकलता है, एक बड़ा मोमेंटम देता है। Then एक हाई लगाया इसने करीब 160 170 के आसपास, वहां से निकला तो इसने डायरेक्टली 200 का हाई लगाया, मतलब 10 से 15% का मोमेंटम यहाँ पर रहा। इसके बाद अगर आप देखोगे तो एक मोमेंटम दिया तो करीब इसने 20 से 30% का मोमेंटम दिखाया। अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ से फिर जो मोमेंटम इसने शिफ्ट किया है, ये क्लियरली आपको प्रोजेक्शन नेगेटिव दिख रहा है अभी के टाइम में, डेली टाइम फ्रेम में। सेम चीज़ आपको वीकली चार्ट पर भी दिख जाएगी अगर हम वीकली चार्ट ओपन करते हैं, ठीक है। ये तो वीकली चार्ट पर जब आप देखोगे ना तो जो इसने मोमेंटम दिया है ये वाला यहाँ पर, तो एक पूरा वन वे मूव है, इसमें कोई भी मेजर करेक्शन नहीं है, कोई मेजर कुछ आपको ज़्यादा दिखेगा नहीं। एक न्यूज़ बेस्ड करेक्शन आया था, ठीक है, जिसमें करीब थर्टी परसेंट के आसपास समथिंग कुछ फॉल किया था, बाकी पूरा कंटिन्यू मोमेंटम है अभी तक का। लेकिन अभी अगर आप डिफरेंस देखोगे ना तो जो मोमेंटम है वो ऑलरेडी बैंड होना स्टार्ट हो गया है यहाँ से ये पॉइंट पर, ठीक है। अभी आप लो ब्रेक डाउन करने के आसपास हो, ये लो ब्रेक होगा तो ये पहली बार होगा इतने मोमेंटम में कि इसका लो ब्रेक हो रहा है और लोअर लो प्रोजेक्शन बन रहा है। सेकंड चीज ये है कि एक स्टॉक जब भी एक मोमेंटम देता है, आप जाकर चेकआउट करिएगा, दस स्टॉक देख लेना, बीस स्टॉक देख लेना, कोई भी देखना, रैंडमली कोई भी स्टॉक उठा लेना जो भी आपको उठाना हो, जिसका प्राइजेक्शन ठीक बनता हो। मैं सर्किट वाले स्टॉक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो नॉर्मल स्टॉक्स किसी को भी आप उठाकर देखोगे ना तो आपको एक चीज़ समझ में आएगा कि एक मोमेंटम जब होता है और उसके बाद जब मार्केट पहली बार करेक्ट करता है तो उसके बाद सेकंड टाइम वो डायरेक्टली भी से बनाकर नहीं जाता है, या तो स्टॉक साइडवेज जाता है छः सात महीने, आठ महीने, एक साल, डेढ़ साल, फिर ब्रेकआउट करके निकलेगा, या फिर स्टॉक एक अच्छा खासा करेक्शन देता है।
लेकिन उसके बाद एक बार टॉप बनाने के बाद डायरेक्टली रिवर्सल नहीं दिखता है, ये चीज़ याद रखिएगा। सेम चीज़ अभी इसके साथ हो रहा है। पहले अगर आप देखोगे तो करेक्शन आया था और करेक्शन के बाद वो डायरेक्टली रिकवर कर गया, क्योंकि बहुत मेजर करेक्शन नहीं था, स्टॉक कंटिन्यू कर रहा था। जैसे यहाँ पर छोटा मोटा फॉल आया, कंटिन्यू कर गया, यहाँ पर छोटा सा फॉल आया, कंटिन्यू कर गया, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये प्रॉब्लम है जो सेकंड सेलिंग आ रहा है इसमें, क्योंकि ये चीज़ अभी तक के चार्ट में पिछले एक से डेढ़ साल में कभी नहीं हुआ और ये एक पहला साइन है कि यहाँ से सेलिंग हो सकता है। अभी हो सकता है करंट लेवल पर ना हो, एक बार और बाउंस कर जाए, लेकिन ये आपको दिखा रहा है कि अब यहाँ पर बाइंग करना बहुत रिस्की है अगर आप बाय करने के लिए प्लान कर रहे हो, स्पेशली शॉर्ट टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए तो बनेगा भी नहीं, लेकिन अगर हम शॉर्ट टर्म भी बाय कर रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की है। ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। ये मोमेंटम ऑलरेडी बैंड होना स्टार्ट हो गया, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। ये लेवल अगर हम ब्रेकडाउन कर देते हैं गलती से भी 240 का लेवल, तो पहला टारगेट होगा 215 और सेकंड टारगेट में आपको करीब 180 से लेकर 170 तक का टारगेट मैक्सिमम देखने के लिए मिल सकता है। इसके बीच में एक से दो सपोर्ट और आएंगे, लेकिन फिर इसका जो डायरेक्टली टारगेट होगा वो करीब 170 के आसपास हो सकता है। तो फिलहाल स्टॉक नेगेटिव है। अगर आप प्रीवियस मोमेंटम को देखकर बाइंग करने का प्लान कर रहे हो तो मत करो, ज़्यादा सही रहेगा। ऑलरेडी बाय किया हुआ है, अपनी पोजीशंस को मैनेज करो। अगर इसको क्रॉस करता है तो शॉर्ट टर्म के लिए नेगेटिव है, और अगर 210 का लेवल ब्रेक कर रहा है तो हम मिड टर्म भी नेगेटिव जाने वाले हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें Telegram channel पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.